अम्रिसर्ट दे मजीठा रोड ते अज दिल दहला देन वाली वारदात वापरी है अनपचाते नौजवान ने S.G. इंकलेव नेडे एक कुडी दा गोली मारके कतल कर देता कतल दे इस वारदात नों अन्जाम देन तो बाद मुल्जम ने कुडी दी लाश दे ही पिस्तॉल रखते ता अते मौके तो फरार हो गया मामला मुरिसट दे पंडोरी इलाके दाये मृत्य कुडी गंडा सिंग कलोनी दी रैन वाली सी पर उस दी लाश पंडोरी इलाके जो ब्रामत होई है कतल दी इस कटना कारण इलाके त संसनी फैल गई है पता लगा है कि कुडी फेशिल क्रॉन वास्ते पारलच गई सी जिस तरह नौजवा ने उसको कोली बादे ती दूझे पासे सुचना मिलन ते मौके ते बुझे पुलिस वेलों इस मामले दी जांच कीती जा रही है पर नाला दे कोविट केर सेंटर ज इंसानियत नो शरम सार कारण दिन वाली कटना सामने आई है जिते क्रोना दे नाल मौद दे मौव ज गए एक व्यक्ती दी लाश नो ता बैठते रख्या होया है पर एक जिन्दा मरीज जिसनो ऑक्सिजन भी लगी हुई है उसनो जमीन ते लिटा के इलाज कीता जा रहे है इस पूरी कटना दिया तस्वीरां सामने आई याने जिन आज वेख्या जा सकता है कि किस तरह एक लाश नो बैठते रख्या होया है जदकी जयोंदे इंसान नो ऑक्सिजन लगा के जमीन ते लिटाया होया है एस सबंदी सिवल सर्जिन डॉक्टर हरजिंदर जीत सिंग्दा की कहना है ओ तो होनो सुना दिने हूँ कि मैंने लग रहे है कि किसी तरह ना कंफ्यूजन है क्योंकि पेशेंट्स असी फर्षते हैं नीचे पहुंदे लगी कदे भी कोई अलावनी कर दे इंस्ट्रक्शन नहीं दन दे बज़िए तो हो सकते हैं लाइट गई होगे उस वेले म्रीज नों अपने बैट ते कंफर्टेबल ना लगया हुए ओ अपने अपनी इच्छा ना के ते नीचे लेट गया हुए अधर्वाइस मैं आप भी चेक करता रहना में डॉक्साब नों भी कहना है का एहो जी कोई मेरे है ज़रूर करा है है रानी इसकल दीए कि पहला सिवल सर्जन साहिब कहरें ने की इस तरह होई नी सग्दा कि किसे मरीज नों जमीन ते पाके इलाज कीता जावे पर तस्वीरा सामने और सिवल सर्जन साहिब दा कहना है कि मामलेदी जाच कीती जावेगी खैड कुछ भी विपाग दे माड़े परबंदान या पोल ज़रूर खोल दिया ने चंडिगट इंडस्ट्री एरिया फेस टू चो एक व्यक्ति को लोग पारी मात्रा दे विच को कीन प्रापत कीती गई है दस्या जा रहा है कि इंडस्ट्रील एरिये दी एक कोरियर कमपनी ज़ एक व्यक्ति अपना पार्सल आस्ट्रेलिया कोरियर करौन ली आया सी इस मौके SSP चंडिगट कुलदीब चहल वी मौके ते पांचे फिलहाल जिस व्यक्ति दाए पार्सल सी पुलिस ने उसनों गिरफतार करके हिरास दे विच ले ले लिया है जानकारी मताबिक इस व्यक्ति कोलों 10 किलो दे करीब को कीन ब्रामद होई है जिस दी अंतर राश्ट्री बजार दे विच कीमत 100 करोड दसी जा रही है नम्नीत कहां पर जॉब करते हैं और क्या पुछ हुआ आज मैं को जोब करता हूं दिस एरिया में तो आज एक आत्मी एक शिप्मेंट बुक्र होने के लिए अस्टेलिया के लिए जब हमने उसकी चैकिए कि हमने देखा कि इसमें क्या क्या समाने कि हम लिस्मनाते हैं वोग यहां तो अन्दर पर उन इंच गडिए कोपिए उसके एक लिस्मनाते हैं उसके पड़ा तो कि शुख कौकिन निकले लिस्मने की लिए वगद कि लिए उसके पागं प्रेड़ा तो पर पुलिस को इंपम किये तो लग बग्वे हैं तो लगदो खेए किस में थी एक क मौके दे पहुंचे SSP कुलदीब चहल ने दसे है कि उनवालोग गंबीटानार इस मामले दिजांच की ती जारी है तो सारा एक बर सीजर मेमो सारा बना के देंफिर आपक अपडेट करें। तो अभी इसमें तकरीब चोज़ा कमरा पाके दा बाकी चेक करके भूज़ा ने रोपी सकते हैं। चचचड़ाप हो गई। दोहा वलों एक दूज़े ते हमला कीता गया। हमले दौरान गड़िया दी पांतोड भी कीती गई। मौके ते मुझूद एक लड़के ने दसेया कि उन्ना उते 10 पारा लड़के वलों हमला कीता गया। जिना कोल हथ्यार वी सान। इस दिनाल ही लड़के ने दुझे गुट ते फाइरिंग करनते भी आरोप लगाई नें। लड़ाई दे कारना दा जे पता नहीं चल सक्या है ते उना बलो इस मामली ती जाँच कीती जारी है। लड़ाई पता करना पूरा पता करना पता करना अपने बलागे चाँच हुन सवाल यही उड़ाई की करफियो दरान अजेहिया वारदाता क्यों सामड़े आ रहे हैं। क्योंकि पूरे पंजाब पार दे विच छे वज़े तो बाद नाइट कर फ्यू लाग चांद है पोस्तर में आण होन वालिया हजें या कटनावां पुलिस ती कार गजारी ते भी वड़े स्वाल खड़े का रही हैं जिते पंजाब सरकार दे कई सीनियर आगू पंजाब कांगरस दे विच किसे वी किसम दी फोट तो इनकार कारेने ओथी नवजोज सिंग सिदू दे वलो मुख मांतरी कैप्टन अमरंदर सिंग खिलाफ किते जा रहे शब्दी हमल्यां दा दौर भी जारी है नवजोज सिंग सिदू ने आज एक हो ट्वीट कार दया के हा कि मेरी आत्मा आजवी ते कल भी शिरिगरू ग्रन साहिब जी ले इनसाफ दी मंग कारी है अथे फिर मुड कल इसे गल नो धहराएगी बे अद्वी दे मामलियां दे कोटक पूरा गोली कार्णू लेके सिदू लगातार पंजाब सकार दे निशाने साधर रेने मुख मंतरी कैप्टरन मरेंदर सिंग दे निशाना साधियां सिदू ने केहा पंजाब दी अंतर आत्मा पार्टी लाइन तो उपर है हते मेरे साधियां दे मोड्या दे राख के फाइरिंग करनी पंद करो तुसी सिद्धे तोर दे इस दे जम्यवार हो दे जवाब देओ दास्तिय के बीते दिनी पंजाब दे चार काबिनेट मंतरियां ने सिदू दे खिलाफ मोचा खोले ते सिदू दे अनुशाशन पंकरन दे इल्जामा तहट सक्त कारवाई करन दी मांगी थी सी दास्तिय के जिते एक पास से सिद्धू क्याप्टन खिलाफ तिक्खे तेवर विखा रहे ने हो थे एक कई पार्टी आगू भी सिद्धू खिलाफ मोचा खोल रहे ने ते सिद्धू ते कारवाई करन दी मांग का रहे ने पंजाब करोना दा कहर लगातार जारी है पंजाब जिस महामारी तो लोका नो बचाउन ले हर संभव कोशिश की ती जारी है जिस तहर चंडिकट पहुंचे पंजाब दे सेथ मंतरी ने 1998 मेडिकल अफसरान उपॉइंटमेंट लेटर वंडे इस मौक के सेथ मंतरी बलबीर सिंग सिद्धू ने कहा कि 18-45 साल दी लोका नो वेक्सीनेशन ते जानकारी दिन दे कहा कि पंजाब कोल हजी वेक्सीनेशन बहुत काट है ते के इंदर सरकार कोल इस ती मांग कीती जारी जल्दी एहे काट भी पूरी कीती जावेगी नालियो ना कहा कि इस पिमारी तो बचन लई डोर टू डोर कोरोना टेस्ट कीते जानगे ता जो पंजाब दी लोका नो इस पिमारी तो पचाया जा सके असी सेंटर गवर्मन लेके आएगा तो आटेज एटर इफेक्टव हैं लें ते इस इस पिसा ही कामनी कारते है ते ओदू बाद होनों को एक्क्रिवी मेर बोली है अगा मेरे निटर वो स्वनिशाव दा ड़्वार्मन्ट हैगा सुनिशाव वरू निदेख रहे लिए अगरे निटर गवर्मन लेके आटेज एगा तो आटेज वरू दिली दे राज़ारी गार्डन तो आम आदमी पार्टी दे सापका विदायक रही जर्नेल सिंग्दा अचानक देहांत हो गया है उना देहांत नाल सिक कौन नूब बड़ा काटा प्या है दास दिये की सापका विदायक क्रोना दी पिमारी तो पीडित सन जिसे चाल देहां उना दी मौत हो गई है सापका विदायक जर्नेल सिंग जी दी मौत दे दिली दे मुख मंतरी आर्विन केजरिवाल वलों ट्वीट करके दुखता प्रक्तावा कीता गया कि रिवाल वलो उना दी आत्मा दी शांती लई पर मात्मा अगे अरदास कीती गई है